Welcome back to Abhyaskul classes. Video में हम डिस्कस करेंगे double change of coordinates in double integrations, change of coordinates in double integration. तो बेसिकली Question देखिए आपके पास क्या दिया हुआ है, ये कोई इंटीग्रल दिया हुआ है, शो करने की ये इसके इक्वल होगा। और आपके पास क्या दिया हुआ है कि region bounded by the two circles. शुरू करते हैं एक बार। सबसे पहले हमारे पास क्या दिया हुआ है Question में कि double integral square root x square plus y square d x d y, और जो रीजन ऑफ इंटीग्रेशन है उसके लिए हमें दो गोले ड्रॉ करने पड़ेंगे, दो सर्कल ड्रॉ करने पड़ेंगे, that is x square plus y square equal to four और x square plus y square equal to nine. तो हमें ये जो शेडेड पार्ट है इसमें आपको इंटीग्रेट करना है इसको, जो गिवन है आपके पास, ठीक है। तो यहाँ पे देखो, अगर हमारे पास जो रेडियस है वो टू से थ्री वेरी कर रही है, क्योंकि छोटे वाला सर्कल जो है उसकी रेडियस टू है। आपको गिवन है कि region bounded between, region bounded between circles, कौन से दो सर्कल्स हैं आपके पास, x square plus y square equal to four and x square plus y square equal to nine, ठीक है। हम सबसे पहले क्या करते हैं, चेंज इन Coordinates कर लेते हैं, ठीक है। और स्टेप नंबर वन आपके पास हो गया कि change into polar coordinates, polar coordinates में चेंज कर लो आप इसको। तो पोलर Coordinates में चेंज करके आपके पास क्या बन गया, आ, एक्स को पुट कर दिया आर कॉस थीटा और वाई को पुट कर दिया आर साइन थीटा, ठीक है। तो आर की वैल्यू कहाँ से कहाँ जा रही है, टू से थ्री, क्योंकि यहाँ पे आर की वैल्यू टू है और यहाँ पे थ्री है। और थीटा कहाँ से कहाँ मूव कर रहे हैं, जीरो से टू पाई, क्योंकि ये तो कहीं मेंशन नहीं है कि फर्स्ट क्वाड्रेंट सेकंड या कौन सा, तो ये पूरा का पूरा सर्कल हो जाएगा। तो Question किसमें चेंज हो गया, double integration square root r square r d r d theta. अब यहाँ पे लिमिट्स आप पुट कर दो, आर की लिमिट्स आ गई टू से थ्री और थीटा की लिमिट्स जीरो से टू पाई। फर्दर क्या करना है, ये बन गया आपके पास r, r into r, r square, तो इसका बन जाएगा आपके पास integration r cube by three. Limits put करोगे टू से थ्री और थीटा की लिमिट्स क्या होंगी आपके पास, जीरो से टू पाई, तो ये बनेगा आपके पास, आ, इसका इंटीग्रेशन होगा थीटा, अपर लिमिट आएगी टू पाई, तो ये बन गया टू पाई। तो जब आपने इसे सॉल्व किया twenty seven minus eight upon three into two pi, तो ये बन गया आपके पास thirty eight upon three pi. तो ये आपके पास आंसर आ गया।
सेकंड Question इसी Question की जनरलाइज फॉर्म है। इसमें आपके पास ऐसे ही दो सर्कल्स दे रखे हैं, x square plus y square equal to a square. तो सॉल्व करते हैं सेकंड Question भी। सेकंड Question में आपके पास दिया हुआ है x square plus y square d x d y. अब दो गोले, दो गोले, पहले गोले का, पहले सर्कल का रेडियस कितना है ए, दूसरे सर्कल का रेडियस कितना है बी, दूसरे का कितना है बी। तो जो रेडियस वेक्टर है वो ए से लेके बी पे मूव ऑन कर रहे हैं, ठीक है। तो सबसे पहले सेम लाइंस की चेंज कर दिया आपने पोलर Coordinates में, तो आपके पास क्या बनेगा कि x को पुट किया आपने आर कॉस थीटा और y को पुट किया आपने आर साइन थीटा। तो डबल इंटीग्रल आपके पास बना, ये बना r square r d r d theta. यहाँ पे आर कहाँ से कहाँ चेंज कर रहे हैं, ए से बी चेंज हो रहे हैं और थीटा जीरो से टू पाई चेंज हो रहा है। तो इसे जब सॉल्व करोगे तो आपके पास आएगा आर क्यूब, ठीक है, इंटीग्रेशन डी आर ए से बी और टू पाई, टू पाई किसका आ जाएगा, थीटा का आ जाएगा। तो अब इस केस में, अ, इसका इंटीग्रेशन होगा वन बाई फोर बी की पावर फोर माइनस ए की power four into two pi. तो पाई अपॉन ये कैंसिल आउट हो जाएगा टू से, तो ये आपके पास बनेगा, ये बनेगा पाई बाय टू, ठीक है। तो ये आपके पास फाइनल आंसर आ गया इस Question का। सो, इस तरीके से हम Coordinates को चेंज करके डबल इंटीग्रेशन की हेल्प से जो हमारा Question होगा उसे इजी बनाएँगे और उसे सॉल्व करेंगे। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। अगर आपको ऑनलाइन या ऑफलाइन क्लासेस ज्वाइन करनी है तो आप इस कॉन्टैक्ट, इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हो। पढ़ते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए Abhyaskul के साथ।